हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? आशा है सही होंगे, स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे। तो चलिए आज बनाते हैं तीन साल के बच्ची का लहंगा। तो उसको बनाने के लिए देखिए मैंने ये कपड़ा ले लिया है और मैं इस कपड़े को अब दो तह थी इसकी, मैंने अब इसकी चार तह कर ली हैं और इसको हम इस तरह से देखिए काटेंगे। तो काटने से पहले मैं इसको बिल्कुल सही करके रख रही हूँ ताकि मैं इसका बहुत अच्छे तरीके से टेढ़ा मेढ़ा ना हो और सही रहे तो वो बना सकूँ। और मैंने स्केल भी ले लिया है और ये देखिए मैं इंच टेप से नापूँगी। तो इंच टेप से नापने के बाद ही मैं इसको काटूँगी, निशान लगाऊँगी। अगर आप बिगनर हैं, आप नए लोग हैं, नहीं बनाना जानते और आप आपकी बच्ची छोटी है और आप बनाना चाहते तो आप इस तरह से लहंगा बना सकते हैं। देखिए बच्चे की कमर कितनी होती है, आप सबसे पहले कमर नाप लीजिए। मान लीजिए अगर उसकी कमर आ रही है आपके पास, अगर उसकी कमर आ रही है आपके पास बारह इंच, तो आप उसको ना छः इंच के बराबर नाप कर निशान लगा लीजिए। देखिए जहाँ पर आपका छः इंच पूरा आ रहा है वहाँ पर निशान लगाइए और निशान लगाने के बाद उसको ढंग से दोबारा से फिर चेक कर लीजिए। तो इस तरह से देखिए मैं भी निशान लगा कर चेक कर रही हूँ। तो बारह में मैं एक इंच सिलाई का लूँगी तो तेरह इंच लूँगी इस तरह से। और ये देखिए ये इस तरह से कर दिया ना मैंने, अब ये आ गई। तो ये चार तह में है तो इसलिए छः इंच, साढ़े छः इंच या सात इंच रखी है हमने। ये देखिए इस तरह से नाप ली है और उसके बाद अब हम इसकी लंबाई नापेंगे। तो लंबाई आप अपने हिसाब से देखिए, मुझे लंबाई चाहिए चौदह इंच तो मैं चौदह इंच नापूँगी इस तरह से। ये देखिए, और मैं यहाँ पर भी निशान लगा लूँगी और इसके बाद मैं यहाँ पर भी निशान लगा लूँगी। इसी तरह से ना ऊपर ये जो होता है, ऊपर वाला नेफे का हिस्सा होता है, तो इसी के हिसाब से हम लोग निशान लगा लेते हैं। देखिए इस तरह से बहुत ही आसान तरीके से बनाना होता है ये, इसमें कोई भेद नहीं है। सिर्फ आप कटिंग करने के लिए अच्छी तरह से निशान लगा लीजिए। आप इस तरह से निशान लगाइए और उसके बाद इसको आप सीधा कर लीजिए। निशान जहाँ पर लगाया वहाँ से फिर इसकी आप कटिंग कर दीजिए। तो कटिंग करने के लिए कैंची लीजिए हाथ में और जहाँ निशान लगाया था एक बार फिर से देख लीजिए और उसके बाद कैंची से इसको काट दीजिए। तो देखिए दोनों तरफ से बराबर है, मैंने इसलिए दोनों तरफ से नापा है और अब मैं इसको काट रही हूँ और काटने के बाद मैं इसको खोल कर दिखाऊंगी आपको। तो ये देखिए ये मैंने काट लिया है। तो मैंने आधा इंच ज़्यादा लिया है, आधा इंच सिलाई की वजह से ज़्यादा लिया है, जो एक इंच में बदल जाएगा नीचे जाकर ना। जब ये मैं इसे दोहरा करके खोल दूँगी, अभी ये चार तह में है, जब मैं दो तह में खोल दूँगी तो वो आधा आधा इंच दो जगह बट जाएगा, तो एक इंच हो जाएगा। तो ये देखिए ये मैंने एक बार फिर से जहाँ निशान लगाया था ना, आप लोगों को दिखाई नहीं दे रहा होगा क्योंकि इस कपड़े में भी बहुत शाइनिंग है और ये मल्टी कलर है। तो देखिए इस तरह से मैंने निशान लगाए थे और मैं फिर से इन निशानों पर एक बार और चौक चला रही हूँ, मिल्टन चौक, और उसके बाद यहीं से इसकी कटिंग कर दूँगी।
तो देखिए, अगर आपको लेंथ चाहिए चौदह, सोलह इंच तो आप क्या करिए, इसको रखिए आप चौदह इंच, क्योंकि दो इंच की आपकी जो ऊपर पट्टी होती है ना, नेफे की पट्टी जिसे बोलते हैं तो वो आ जाएगी। तो इसलिए उसको डेढ़ इंच या दो इंच कम रखिए और इस तरह से देखिए काट लीजिए। इस तरह से काटिए और ये बहुत प्यारा लहंगा बन के तैयार हो जाएगा। मैं आपको दिखाऊंगी अभी इसको, कटिंग कर लूँ मैं, उसके बाद मैं आप लोगों को दिखाऊंगी। देखिए ये मैंने काट लिया है, ये हो गई है इसकी कटिंग। अब ये देखिए, ये मैंने अब इसको खोल दिया है इस तरह से। तो ये देखिए इस तरह से बनकर आया है ये, थोड़ा सा ये इस तरह से सिलाई में चला जाएगा और ये ऊपर का भी ना थोड़ा सा सिलाई में जाएगा। तो यहाँ पर निशान लगा लेंगे हम, आधा आधा बांट लेंगे इसको। और सबसे पहले देखिए आप आप अगर ऐसा लहंगा बना रहे हैं कपड़े का तो उसके अंदर अस्तर की ज़रूरत होती है। तो इसी के ऊपर देखिए देखिए ये मैं आपको दिखाई देती हूँ, ये देखिए, ये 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 बैठ गई देखिए हमारी। छः इंच काटा था हमने और ये बारह इंच और एक इंच फालतू तो साढ़े छः की। ये देखिए इस तरह से हमारा पूरा आ गया है। और नीचे की भी लंबाई इसी हिसाब से है तो वो भी हमने एक डेढ़ इंच कम काटी है जो बेल्ट आ जाएगी। और अगर कहीं पे ऐसा होता है ना, थोड़ा कपड़ा कम पड़ जाता है या जोड़ा जाता है तो वो एडजस्ट कर लेते हैं इस कपड़े में से, बचे हुए कपड़े में से। बेल्ट चाहें तो इसकी भी लगा सकते हैं और मैं प्लेन लगाऊंगी तो इसकी बेल्ट नहीं लगाऊंगी। और अब मैं इसी के नाप का सेम अस्तर काट लूँगी। और देखिए जब मैं अस्तर काट लूँगी तो उसी अस्तर को मैं इसके ऊपर रख के ऊपर वाले नेफे पे सिलाई कर दूँगी। सिलाई करने के लिए बहुत ही सबसे इजी तरीका है यही, इससे ये कपड़ा चुभता भी नहीं है और ये अंदर चला जाता है। तो इसके नाप से ही देखिए मैं अस्तर काटने के बाद इसको इस अस्तर के साथ सिल लूँगी। और सिलने के लिए जो मैं तरीका बता रही हूँ ये बहुत बेस्ट है। और ये देखिए मैंने ये ली है नेट और इस नेट की मैं लगाऊंगी बेल्ट जिसे कहते हैं, नेफा बोलते हैं हम लोग, तो ये बेल्ट लगाऊंगी। तो ये मैंने दो इंच ली है तो मेरा बैठेगा ये पंद्रह इंच के करीब बैठ जाएगा, क्योंकि एक इंच नीचे भी चला जाएगा सिलाई में, क्योंकि वो मैंने चौदह इंच रखा था और अब दो इंच की ये काट ली है तो इसमें से मेरा डेढ़ दो इंच चला जाएगा सिलाई में। तो मुझे तैयार चाहिए चौदह या साढ़े चौदह इंच।
तो ये देखिए, ये मैंने बेल्ट भी तैयार कर ली है। तो बेल्ट में लगाऊँगी क्योंकि ये बारीक कपड़ा है तो मैं इसको डबल करके लगाऊँगी, तब ये सही लगेगा। इस तरह से लगाऊँगी मैं, तो ये डबल हो जाएगा तो अच्छा लगेगा। तो बेल्ट मैं इसकी लगाऊँगी लहंगे में। तो ये मैंने नाप लिया है अपने हिसाब से, तो ये मेरे हिसाब से वैसे ही बैठ रहा है साढ़े बारह या तेरह इंच के करीब। और ये अस्तर है, अब इस अस्तर को मैं जोड़ूँगी इसके अंदर। तो जोड़ने से पहले देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, ये अस्तर थोड़ा सा आपको फालतू दिखाई दे रहा होगा। तो जितना भी फालतू होता है वो सिलाई में चला जाता है, या हम बिल्कुल बराबर ही काट लेते हैं। अगर आप ज़्यादा एक्सपर्ट नहीं तो बिल्कुल बराबर काट लीजिए और सबसे पहले नेफा सिल लीजिए और साइड का सिल के फिर इसको उल्टा कर लीजिए। और इसको देखिए इस तरह से सिलिए और उसके बाद इसे उल्टा कर लीजिए। तो उल्टा करने के बाद सिलाई अंदर चली जाएगी और ये आपका बाहर आ जाएगा। और फिर देखिए ये बेल्ट लगा दो दीजिए इस तरह से ऊपर से, और ये मैंने भी बेल्ट लगा दी है। इसमें इलास्टिक भी डाल सकते हैं और आप चाहें तो इसमें नाड़ा या डोरी भी डाल सकते हैं। तो मैं इसमें बेल्ट लगाऊंगी और उसके बाद ये तैयार हो जाएगा। अब मेरे पास सफ़ेद नेट है तो मैं क्या करूँगी ना, सफ़ेद नेट की मैं इस तरह से फ्रिल बना रही हूँ देखिए। और इस फ्रिल को बनाने के बाद में इसमें देखिए मैंने सबसे नीचे इस तरह से इसको अटैच कर दिया है, इस तरह से सिलाई कर दी है इस पर, और ये इस तरह से मेरा लहंगा हो गया है तैयार। तो कैसा लग रहा है आप लोग मुझे ज़रूर बताइएगा। इस तरह से बहुत ही आसान है सिलने के लिए, लगता है कि बहुत भारी चीज़ है लेकिन नहीं, ये इस तरह से तैयार हो जाता है। जब मैं इसका टॉप बनाऊंगी तो वो भी दिखाऊंगी आपको। तो इस तरह से कोई और भी सिलाई की वीडियो, किसी भी तरह की चीज़ें आप सिलाई की या बुनाई कढ़ाई की देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल पर विज़िट कर सकते हैं। और अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर हैं तो प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और मेरी वीडियो को अगर अच्छी लगती है तो शेयर कीजिए। सही रहिए, स्वस्थ रहिए और फिर मिलिए। चलिए मिलते हैं आपसे अगले ब्लॉग में।